Hello and welcome to PSC Panchayat, the official YouTube channel of Omniscience Academy. आज आप लोगों ने सभी ने देख लिया होगा कि नोटिफिकेशन मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से आ चुका है। पटवारी के बहुत सारे पोस्ट निकले हुए हैं, उसमें सिलेबस में चेंज है, है ना। हमने देखा है कि सिलेबस में चेंज है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि दो भाग में पहले एक पेपर होता था, अब दो पेपर होंगे, ठीक है, paper one and paper two, A and B. पहले वाले में सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी और सामान्य गणित है। दूसरे वाले में सामान्य ज्ञान अभिरुचि, सामान्य कंप्यूटर ज्ञान, सामान्य तार्किक योग्यता विच इज़ रीजनिंग एंड सामान्य प्रबंधन विच इज़ GENERAL MANAGEMANT. इसका मतलब होता है GENERAL MANAGEMANT, GENERAL MANAGEMANT, ठीक है। हम कोशिश करेंगे इंडिविजुअली, मैं और हमारी सारी टीम इस सारे सिलेबस को वीडियोस में डिवाइड करेगी और आपको कोशिश करेंगे कि जितनी जल्दी जल्दी हम आपका सिलेबस कंप्लीट करा सके उतनी जल्दी हम कोशिश करेंगे कि फ्रूटफुल रिजल्ट्स आपके लिए प्रेजेंट कर सकें, ताकि आप प्रैक्टिस करके जितनी जल्दी अपने गोल्स को अचीव करना चाहें कर सकते हैं ना। GENERAL MANAGEMANT में अगर देखा जाए तो यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स से दो पेपर हैं और इस वाले सेकेंड पेपर में हंड्रेड मार्क्स का जो है उसमें चार टॉपिक्स दिए गए हैं। GENERAL MANAGEMANT को अगर देखा जाए तो ऑन एन एवरेज 25 मार्क्स होने चाहिए। अगर हम 100 में से डिवाइड करें तो चारों में डिवाइड करते हैं, सामान्य हिंदी, सामान्य कंप्यूटर ज्ञान, सामान्य तार्किक योग्यता, तो सामान्य प्रबंधन में एटलीस्ट 25 क्वेश्चंस वहाँ पे होने चाहिए। और हम उसी हिसाब से कोशिश करेंगे कि जो भी management के प्रिंसिपल्स हैं, management क्या होता है, वो सारे आपको जितना सिंपल वर्ड्स में, ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग बने और क्वेश्चंस को टैकल करने की कैपेसिटी डेवलप हो जाए, वो हम आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो हम कंटेंट क्या क्या पढ़ने वाले हैं ये देख लेते हैं। डिटेल्स ऑफ सिलेबस में ये देखिए कि introduction to introduction to management. Introduction to management में क्या है कि एक्चुअली में management होता क्या है, what is management, what is management, management क्या होता है, ठीक है। तो management क्या होता है ये पढ़ेंगे। management के अंदर कौन-कौन से एस्पेक्ट आते हैं वो सारी चीज़ों को ध्यान में रखेंगे। जैसे management बनता किन चीज़ों से, तो जो आने वाले चैप्टर्स हैं management उन्हीं से बनता है। For example planning, organising, staffing, directing and controlling, directing and controlling, ये सारे प्रोसेसेस मिल करके management को बनाते हैं। management करते क्यों हैं, management की ज़रूरत कहाँ पड़ती है, management किस तरीके से एफिशिएंट एंड इफेक्टिव होता है, management किस तरीके से एफिशिएंट, एफिशिएंट मतलब लेस वेस्टेज, लेस वेस्टेज, and effective. Effective, effective का मतलब होता है इन लिमिटेड या फिर गिवन टाइम। लिमिटेड या गिवन टाइम में अगर कोई टास्क किया जाए तो इफेक्टिव होता है। और अगर किसी भी चीज़ में कम वेस्ट, कम से कम वेस्टेज हो तो उसे एफिशिएंट बोला जाता है कि आपने किसी काम को ऐसे किया कि उसमें वेस्टेज का जो, जो कमी निकली थी वो कम हो गई। management की किस किस चीज़ों से मिलकर के बनता है, management से फ़ायदे क्या होते हैं, management क्यों करते हैं, ये सारी चीज़ें हम इंट्रोडक्शन टू management में पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे थ्योरीज ऑफ management, जिसमें कि हेनरी फेयोल, हेनरी फेयोल के, फेयोल के साइंटिफिक प्रिंसिपल्स, साइंटिफिक प्रिंसिपल्स को हम देखेंगे। साइंटिफिक प्रिंसिपल को हम देखेंगे कि किस तरीके से साइंटिफिकली उन्होंने कोशिश की थी कि management को वो डिफाइन कर सकें, साइंटिफिकली कौन-कौन से वो प्रैक्टिसेस है जो ऑफर हो सकें। उसके बाद हम और देखेंगे कि कैसे अ-, अ-, अदर स्कॉलर्स ने पढ़ा और फैक्ट्री मॉडल ऑफ management लेके आए। Factory, factory model of, model of management. Factory model of management में क्या होता है कि वो ऑब्जर्व करते हैं कि किन चीज़ों से लोगों को ज़्यादा आसानी हो रही है काम करने में। management का अल्टीमेट, अ, एम ये है कि जो भी आप काम कर रहे हो उसको आसान बनाना, का एफिशिएंट बनाना, इफेक्टिव बनाना। तो उन्होंने ये देखा कि किस तरीके से अगर कोई जो लेबर है, वो लेबर या फिर जो फैक्ट्री वर्कर है वो दूर जाता है किसी टूल को लेने के लिए, किसी टूल को लेने के लिए वो दूर जाता है तो टाइम ज़्यादा जाता है। ऐसे ही उन्होंने क्या किया, जो मशीन थी, मशीन के बाजू में ही टूल बॉक्स बना दिया और उनसे उनको प्रॉफिट दिखने लगा। तो ये सारे हम पढ़ेंगे कि what are various management principles जो जिसके बेसिस पे management एक, अ, टिका हुआ है। management साइंस है या management आर्ट्स है या management दोनों का कॉम्बिनेशन है, सूडो साइंस है, ये सारी बातें हम थ्योरीज ऑफ management में करेंगे। उसके बाद प्लानिंग की बात करेंगे। प्लानिंग, अब हम जैसे ही planning, organising, staffing, directing and controlling पढ़ेंगे तो ये सारे स्टेप्स है ऑफ management. तो management इन्हीं चीज़ों से बनता है, तो इन्हीं को हम और एनालिसिस करके पढ़ेंगे। प्लानिंग का मतलब क्या होता है? प्लानिंग का मतलब होता है planning is preparing in advance, preparing, preparing और प्रिपेयरिंग और नोइंग इन एडवांस, नोइंग। एक काम करते हैं, इसको पहले हटा लेते हैं ना, तो आपको भी बेहतर दिखेगा, मुझे भी आसानी होगी। ये जो हमारा फैक्ट्री वाला पार्ट है ये आपने समझ लिया है तो अब, है ना। तो अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं कि प्लानिंग में क्या-क्या आएगा।
ठीक है, ओके पेन, हाँ, नोइंग, प्रिपेयरिंग और knowing in advance, in advance what is to be done, what is to be done, is to be done, how is to be done, क्या होना है, कैसे होना है, how is to be done and by whom, किसके द्वारा, by whom is to be done, is to be done. ये सारे प्रश्नों के उत्तर जहां मिलते हैं वहां पे क्या होता है, प्लानिंग। वहां पे क्या होता है, प्लानिंग। तो प्लानिंग हर एस्पेक्ट में प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो हम, अ, what is, हम प्लानिंग में पढ़ेंगे कि इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग, ठीक है, हम इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे प्लानिंग की। हम कोशिश करेंगे कि फैक्टर्स, फैक्टर्स कंट्रीब्यूटिंग टू प्लानिंग ये जाने, ठीक है, प्लानिंग एफिशिएंट कैसी होती है, एफिशिएंट प्लानिंग कैसे होती है ये जाने, ये सारी चीज़ें हम प्लानिंग में डालेंगे। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब होता है कि आप अपने बिजनेस का एक स्ट्रक्चर बनाएं, बिजनेस का एक स्ट्रक्चर बनाएं कि इसमें एक सेल्स डिपार्टमेंट होगा, एक मार्केटिंग डिपार्टमेंट होगा, एक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होगा, है ना, और एक, एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें मिलके हमारा ऑर्गेनाइजेशन बनेगी। क्या क्या आप उसमें करना चाहते हैं, जैसे अगर आपका एक प्रोडक्शन हाउस है तो प्रोडक्शन हाउस में आपको कहीं से रॉ मटेरियल लाना पड़ेगा, ठीक है, आपको रॉ मटेरियल लाना पड़ेगा, फिर वो रॉ मटेरियल के लिए आपको मशीन लगेगी कन्वर्ट करने के लिए, कुछ स्किल्ड लेबर लगेंगे, कुछ सेमी स्किल्ड लेबर लगेंगे, है ना। ये सारी चीज़ें मिलकर के आपका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बनाएंगी, क्या करना है, कैसे करना है। ये स्टाफिंग में आते हैं। स्टाफिंग, जब आपने प्लान कर लिया क्या करना है, आपने ऑर्गेनाइज कर लिया कि ये ये एस्पेक्ट होंगे मेरे बिजनेस में या फिर मेरे काम में, तो स्टाफिंग में आप एक वर्कलोड एंड वर्कफोर्स एनालिसिस करेंगे। क्या करेंगे? Workload, workload and work force, work force analysis होगा। एनालिसिस इसमें क्या होगा? वर्कलोड एंड वर्कफोर्स एनालिसिस में आप ये पता करेंगे कि मैं, मुझे, मुझे मेरे ऑर्गेनाइजेशन में कितनी चीज़ें चाहिए, ठीक है, कितने लोग चाहिए, कितने लोग चाहिए और मेरे पास एक्चुअली में अभी कितने लोग हैं। अगर ज़्यादा हैं तो आप उनको निकालेंगे, जैसे अभी इलॉन मस्क कर रहे हैं। अगर कम है, अगर कम है तो आप इनको रिक्रूट करेंगे, जिस तरीके से मध्य प्रदेश की जो संस्था है वो आपको उन्होंने देखा होगा कि पटवारियों की ज़रूरत है हमें मध्य प्रदेश में, तो लोगों को बुला रही हैं। तो workload and workforce analysis होता है। तो और एक बार हमेशा कोशिश करें कि गवर्नमेंट के एस्पेक्ट को ही समझने की कोशिश करें। अगर वो भर्तियाँ नहीं निकालते हैं तो हो सकता है कि work workload and workforce management में वो अभी बैठ ना रहा हो, डिजिटलाइजेशन के कारण ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें अभी डिजिटल प्लेटफॉर्म में हो रही तो लोगों की ज़रूरत ना पड़ रही हो। तो ये सारी चीज़ें भी दिमाग में रखें तो आप क्या करेंगे कि साइंटिफिक प्रिंसिपल्स को एक्चुअली में इंप्लीमेंट करने की आ, कोशिश करने लगेंगे, ठीक है। डायरेक्टिंग का मतलब होता है कि जब आपने लोगों को रिक्रूट कर लिया, लोगों को अपने यहाँ दे दी, उनका टेस्ट लिया, एक सिलेक्शन प्रोसेस हुआ, उनका एप्टीट्यूड जाना, उसके बाद आपने रिक्रूटमेंट किया, उनका ओरिएंटेशन कर दिया, ये सारी चीज़ें स्टाफिंग में आती है। स्टाफिंग के बाद डायरेक्टिंग, डायरेक्टिंग में आप उनको उनका काम बताएंगे, उनको मोटिवेट करेंगे। तो मोटिवेशन का मतलब क्या होता है? मोटिवेशन का मतलब होता है to stimulate, to stimulate, stimulate an individual or a group, an individual, an individual or a group to do, to do some work, some work, even, even he or she or they not interested in, interested in. Even अगर वो इंटरेस्टेड भी नहीं है तो भी अगर आप कोई काम करा दें, उनको स्टिमुलेट कर दें, उनको कुछ आप ऐसा दें। फॉर एग्जांपल अगर हम मोटिवेशन को पूरा डिटेल में पढ़ेंगे ऑब्वियसली आगे, बट अभी मैं बताता हूँ। कुछ लोग Maslow's need of hierarchy theory होती है, Maslow's need of hierarchy theory होती है। इसमें कुछ लोगों के बेस, सबसे पहले बेसिक नीड्स होती हैं। बेसिक नीड मतलब रोटी, कपड़ा और मकान। दूसरी नीड्स होती हैं, दूसरी नीड्स होती है social needs, social security needs. Social security कि मतलब मेरे पास एक घर तो हो गया, फिर मैं फ्यूचर में कल मेरे पास जॉब रहेगी कि नहीं, मेरे पास इंश्योरेंस है कि नहीं। फिर होता है आपका सोशल रिकग्निशन। सोशल, जब आपके पास एक लेवल पे पैसा आ जाता है तो फिर आप चाहते हैं कि लोग आपको सोशली रिकॉग्नाइज करें, तो सोशल रिकॉग्निशन, ठीक है। उसके बाद होता है सोशल रिकॉग्निशन, उसके बाद प्रेस्टीज। प्रेस्टीज मतलब आप अपने काम में इतने निपुण होना चाहते हैं कि लोग आपको अलग से जाने, ठीक है, लोग तो जान रहे हैं, उसके बाद आप प्रेस्टीज पाना चाहते हैं। और लास्ट में होता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। जब ये सारे संसार से आप मुक्त हो जाते हैं, जैसे आप विराट कोहली जैसे कुछ हो गए कि आपने टॉप पीक छू लिया, आप सब बेस्ट कर रहे हैं, उसके बाद जब जो आप करना चाहते हैं, ठीक है, जो आप करना चाहते हैं वो अचीव करते हैं, that is self actualisation, ठीक है। वो किसी मोटिव से डिराइव नहीं होता, वो आपको सेल्फ इंटरेस्ट के लिए करते हैं, ठीक है। कुछ लोग किताबें लिखते हैं, कुछ हिमालय चले जाते हैं, कुछ गीता भगवत गीता पढ़ते हैं, कुछ वेदास पढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की है। जब आप ये सारी चीज़ें अचीव कर ले तो जो टॉप में आता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो मैं ये बता रहा था कि मोटिवेट कर, अगर किसी इंडिविजुअल को मोटिवेट करना है तो आप ये देखोगे कि वो किस परिस्थिति में है, ठीक है, वो अभी कौन सी नीड चाहिए। अगर कोई बिल्कुल ही नया व्यक्ति है तो उसको ऑब्वियसली अभी तो बेसिक नीड चाहिए, रोटी कपड़ा मकान, तो आप उसको वो दोगे तो वो मोटिवेट होगा काम करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ कोई लेबर भैया आते हैं, वो काम करने के लिए अभी तैयार नहीं है, आपने उनको कुछ ऐसा ऑफर किया कि वो आप करने के लिए तैयार हो गए। आप क्या किया, आपने उन्हें पैसे ऑफर किया, आपने उन्हें घर में रहने के लिए रेंट पे घर ऑफर कर दिया कि आप हमारे यहाँ रहो, थोड़ा सा काम करना और आप जैसे रहो। तो ये क्या कि उनकी जो नीड है उसको टारगेट करके आपने उनको मोटिवेट किया। तो ऐसी ही मोटिवेशन के बहुत सारी हम चीज़ें पढ़ेंगे। और कंट्रोलिंग का मतलब होता है last aspect of last aspect of administration या management. एक सेकेंड हम मैं इरेज कर दूं तो आपको कंट्रोलिंग के बारे में थोड़ा सा और बता पाऊंगा अच्छे से। अगर वैसे ये सब इंट्रोडक्शन है तो आप ज़रूरी लिखेंगे नहीं, है ना, ये सब हम ऑब्वियसली डिटेल में पहले ही बाद में पढ़ने वाले हैं, तो वीडियोस में हम देखते रहेंगे। अभी मैं आपको जस्ट इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि अंदर हमारे पास क्या-क्या रहेगा, ठीक है। तो लास्ट एस्पेक्ट जो है कि controlling, controlling is a last process, है ना। लास्ट वैसे management is a process which means ये कंटिन्यूस है। क्या होता है कि यहाँ हम कंट्रोलिंग तक आएंगे, फिर से हम फीडबैक भेजेंगे और वापस ये cycle planning, organising, staffing, directing दोबारा से चालू रहेगा, ठीक है। तो लास्ट क्या होता है कि लास्ट में आप जब सारी चीज़ें कर लेते हैं, जब इंप्लीमेंट करते हैं, फॉर एग्जांपल आपका टारगेट था हंड्रेड बाइक्स बनाने का, आपका टारगेट, आपकी बाइक की कंपनी है, आपका टारगेट था हंड्रेड बाइक्स बनाने का, नाइन्टी बनी या फिर वन ट्वेंटी बनी, कुछ भी बनी, या तो नाइन्टी बनी या वन ट्वेंटी बनी। तो आप ये देखेंगे कि क्यों मैंने कम प्रोडक्शन किया, कहीं मैंने ओवर एम्बिशियस टारगेट तो नहीं रख लिया था, मेरा एफिशिएंसी सही है कि नहीं, मेरे लेबर मेरे को कोई नई मशीन तो नहीं चाहिए मेरा काम करने के लिए, या एक सौ बीस हो गया था, आप ये देखेंगे कि कहीं मैंने अंडर एस्टिमेट तो नहीं कर दिया था अपने रिसोर्सेज को, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैंने मार्केट डिमांड को सही से समझा नहीं, या मैंने अपने प्रोडक्शन को कम आका। ये जो आपके प्रोसेस होने के बाद आप अपने प्रोसेस का एनालिसिस करते हैं, that is controlling. और जब इन कंट्रोलिंग से आप फीडबैक भेजते हैं प्लानिंग कमेटी को, आप क्या करते हैं, आपने एनालिसिस किया, एनालिसिस करने के बाद जब आपने फीडबैक भेजा अपनी प्लानिंग कमेटी को, तो उसमें क्या होता है कि देखो पिछली बार हमने ये कम रिसोर्सेस यूटिलाइज किए थे, अगर इस बार हम करेंगे तो हंड्रेड हंड्रेड प्रोडक्शन होगा, या फिर हम और बेहतर चीज़ें करेंगे। तो ये सारी चीज़ें जब आप अपनी प्लानिंग कमेटी को दोबारा से फीडबैक भेजेंगे तब ये प्रोसेस कंप्लीट होगा management का। उसके बाद हम मार्केटिंग और अकाउंटेंसी, है ना, marketing, marketing management and accounting management को भी देखेंगे। पहले हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कुछ छाट लेते हैं कि किस टाइप, किस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो हम कोशिश करेंगे उसी डायरेक्शन में आपको पढ़ाएं, ज़्यादा बहुत ज़्यादा management भी ना पढ़े, जो आ रहा है हम कोशिश करेंगे उसी के ओरिएंटेड आपको ये सारा सिलेबस रखें, ठीक है। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी, सिलेबस समझ में आएगा। Thank you for listening. आपको जो भी प्रायोरिटी वाइज है कि आपको कुछ और जल्दी पढ़ना है, आपको जल्दी कवर करना है, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि प्रायोरिटी में उन सारे टॉपिक्स को पहले रख लें। ठीक है, thank you for listening.